दोस्तों आज मैं माइलेज टेस्ट करूँगा TBS Radar 125 का इस बाइक की माइलेज टेस्टिंग के लिए आप लोगों ने बहुत जादा दिनों तक इंतिजार किया मुझे काफी देर हो गए इस बाइक की वीडियो बनाने में माइलेज टेस्टिंग की इसके लिए मैं आप लोगों से दिल से छमा चाहता हूँ लेकिन आज मैं इसकी Eco Mode में माइलेज टेस्ट करके बताऊँगा कि ये बाइक आपको कितने की माइलेज दे सकती है इसमें दो मोड दिये गए हैं Eco Mode और Power Mode जिसमें आज मैं इस पसली Eco Mode में ही चेक करूँगा और Eco Mode में जैसे चलाई जाती है भाई लगबग मैं 60 तक इसको चलाऊँगा रफ राइडिंग बिल्कुल भी नहीं करूँगा और माइलेज टेस्ट करके आपको बताऊँगा क्योंकि जब मैं इसके बाद इसकी पावर मोड में जब माइलेज टेस्टिंग करूँगा तो उसमें मैं रफ राइडिंग करूँगा ज्यादा तेज भागाऊँगा और उसमें भी मैं आपको माइलेज बताऊँगा लेकिन आज आज आप देखेंगे इको मोड में राहूल इधर दिखाओ यहाँ पर आप देखेंगे यह इको मोड है और यह पावर मोड है दोस्तों और आप सबसे पहले देख लें कि मैंने इसके पेट्रोल टेंक को फुल करवा रखा जिससे ज़्यादा देर ना लगे माइलेज टेस्टिंग में यह आप देख सकते हैं पेट्रोल टेंक फुल है और मैं यहाँ पर आपको दिखा दूँ कि यह बाइक कितना चली हुई है यह बाइक बिल्कुल नहीं है अभी यह मात्र चली है 47 किलो मीटर आप यहाँ पर देखेंगे 47 किलो मीटर यहाँ पर ट्रिप मीटर में आप देखेंगे 47.2 किलो मीटर यह दिखा रही है तो अब मैं इसकी माइलेज टेस्टिंग की सुरुआत करता हूँ इको मोड में और आपको बताता हूँ कि यह बाइक कितने की माइलेज आपको दे सकती है तो दोस्तों अब मैं इस बाइक की माइलेज टेस्टिंग की सुरुआत करता हूँ और एक बार मैं फिर से आपको मीटर दिखा दूँ आप यहाँ पर देखेंगे यह 47.2 है और यह 47 है और इस ट्रिप एको मैं जीरो कर देता हूँ यह जीरो हो गया और ट्रिप 2 दिखा देता हूँ यह 47.2 है और ट्रिप 1 आप रेंज आप देखेंगे यह रेंज आप देखेंगे अभी जीरो बता रहा है और अभी यह एबरेज 24 किलो मीटर पत लीटर बता रही है ट्रिप 1 जीरो है और एक बार मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ यहां से पेट्रोल टैंक खोल के कि कितना पेट्रोल इसमें भरा हुआ है और आप लोगों की जानकारी के लिए मैं इसकी फोटो खींच लेता हूँ जिससे आप लोगों को दिखा सकूँ कि हाँ भाई इसमें पहले कितना पेट्रोल था और अभी इसमें कितना पेट्रोल है और यहां से मैं मीटर की भी फोटो खींच लेता हूँ जिससे आप लोगों को विश्वास रहे कि हाँ भाई इसमें कितना चली थी आप यहां पर देखेंगे 47 और अब मैं इसको कर देता हूं इस पर ये बताएगी माईलेज ये एबरेज बताती रहेगी तो अब मैं इसके सुरुआत कर देता हूं भाई चवथे गेर में बाइक खड़ी हुई है फश्ट गेर लगा लेते हैं और यहां पर आप देखेंगे यह एको है और यहां पर यह इको दिखा रहा है यहां पर मीटर में इको दिखा रहा है इस्टार हो गई है दोस्तों मैंने इस बाई को पचास किलो मीटर और तीन सो मीटर टोटल चला लिया है मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहां पर अठानवे है यहां पर ट्रिप ए में पचास दसमलो तीन किलो मीटर है मोड मैं सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ ट्रिप बीस सतानवे दसमलो छे है रेंज और माइलेज यह बता रही है और यह अठानवे अब मैं फिर से ट्रिप ए पर आ चुका हूँ और मैं इसको स्टार्ट करता हूँ और चलके सीधा पेट्रोल भरवाता हूँ अबाई जो प्राइब करता हूँ करता है बीजर हाँ प्राइब करता है अबाई प्राइब करता है इसको बाईब कि अभी वही चेक कर रहे हैं कि फूल करवा लिये थे भर हो ऐसे बहुत दूर चला लिये अब कहां कहां गए बहुत दूर गए सहर भर में चलाए हैं अजब पड़ेगा भी तब पता चलेगा इससे पहले आके टैंक फूल करवा के गये हैं नए जनसिस का है हमने ली है इस गाड़ी को हां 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 तभी तो कंफर्म होगा ना बहुत बढ़ी हैं तब्यात कुस हो गई हमारी अब लेकिन जैसे हम लिये हैं तो यह आप कहेंगे भी अरे थोड़ा ही पड़ेगा मंदब पचास-साथ रुपे का ही पड़ेगा या सत्तर रस्ती के जो भी पड़ेगा यहीं तक भर अगा इस दो कि अगा अभी तक पेट्रोल हो चुका है कितने का एक मिनटार पाई प्रोड़ों खीच लेने देना 500 दोस्तों अब मैंने इसमें पेट्रोल भरवा लिया है और अब मैं पहुंचता हूं अपनी दुकान पर वहां पर लगाता हूं कैमरा और आपको बताता हूं किसकी रियल माईलेज कितनी निकली है तो दोस्तों इस बाइक की माईलेज टेस्टिंग का जो रिजल्ट निकला है इको मोड में वो सुनकर आप बिल्कुल चौक जाएंगे बिल्कुल दंग रह जाएंगे मैंने काफी मेहनत की है इस बाइक की वीडियो बनाने में माईलेज ये आपकी बाइक की बैलू और रिसल बैलू को बना कर रखेगा और आपकी बाइक स्कूटर कार चाहे वो मैट कलर में हो या फिर साइनिंग कलर में हो आप उस पर ये लगा सकते हैं, डेस्ट बोर्ट पर भी लगा सकते हैं मतलब की आल-इन-वन पॉलिस, प्रीमियम पॉलिस आपको काफी कम कीमत में मिल रही है एमेजन पर, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर आप जाएं और इसको खरीज सकते हैं अब हम बात करते हैं इस TBS Raider 125 की माइलेज की दोस्तों तो सबसे पहले मैंने इसके पेट्रोल टैंक को फुल करवाया और फुल करवाने के बाद मैंने इसको 50 किलो मीटर और 300 मीटर इस बाइक को चलाया जिसमें मैंने 10 किलो मीटर सिटी में, 10 से 15 किलो मीटर सिटी में और उसमें खराब सणकों पर ट्रैफिक में चला कर देखा और उसके बाद मैंने इसको हाइवे पर चलाया और मैंने आप से सुरुवात में कहा था कि मैं इसको साथ तक चला हूँगा लेकिन मैंने इसको सतर पशतर तक चला कर देखा और इस बाइक ने 50 किलो मीटर और 300 मीटर चलने में मात्र 700 ml पेट्रोल खाया है तो टोटल इस बाइक की माइलेज जो निकली है वो निकली है 71 दसमलो कुछ की इस से पहले मैंने साइन SP की माइलेज चेश्ट की ती जो की 63-65 थी और सूपर की थी लगभग 63-65 की लेकिन इस बाइक ने माइलेज दे रही है आपको 125 CC अब ये आप लोगों के उपर है कि आप लोग सोचें कि मैंने कितना अच्छी तरीके से चेक किया है मैंने अपनी तरब से बिल्कुल 100% सही चेक किया है आप इसको 65 की भी मान सकते हैं या 68 की इस बाइक की माइलेज मान सकते हैं तो मेरे हिसाब से इस समय 125 CC में सबसे ज्यादा माइलेज देने वाली बाइक बन गई है TBS Raider 125 अब मैं तुरंट जा रहा हूं इसकी जैसे पावर मोड में माइलेज टेस्ट करूंगा जिसमें मैं रफ राइडिंग करूंगा भगा कर देखूंगा हर प्रकार से माइलेज टेस्ट करूंगा और उसके बाद आपको बताऊंगा कि यह पावर मोड में कितनी ज्यादा माइ झाल झाल